Hello friends, welcome back to my channel और अभिनव किचन में आपका एक बार फिर स्वागत है। और आज हम बनाएँगे एक हेल्दी और न्यूट्रिशियस ब्रेकफास्ट रेसिपी जिसका नाम है चूड़ा मटर। तो आइए इसे देखते हैं किस तरीके से तैयार करेंगे। चूड़ा मटर बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 300 ग्राम चूड़ा लिया है। आप चाहें तो इसे पोहा भी बोल सकते हैं। 300 ग्राम मैंने मटर ली है, फ्रेश हरी मटर है ये। जितना मैंने चूड़ा लिया है उतनी में मैंने मटर भी ली है। दो मीडियम साइज़ की प्याज ली है जिसे मैंने बारीक काट लिया है। चार से पाँच मैंने हरी मिर्च ली है जिसे मैंने बारीक काट लिया है। मसालों में मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच काली मिर्च और आधी बड़ी इलायची ली है। साथ ही एक चौथाई चम्मच मैंने गरम मसाला पाउडर लिया है, नमक लिया है जो कि एज पर टेस्ट रहेगा, किशमिश ली है और आलू की भुजिया ली है। आप चाहें तो बेसन की भुजिया भी ले सकते हैं और मस्टर्ड ऑयल। चूड़ा मटर बनाने के लिए सबसे पहले हम चूड़े को अच्छे तरीके से धो लेंगे ताकि ये अच्छे से फूल जाएँ। तो इसे मैंने अच्छे तरीके से धो लिया है, ये देखिए। इसे हम जिस तरह से नॉर्मल चावल धोते हैं उसे इसी तरीके से दो से तीन पानी से अच्छे से धो लेंगे हम। और अब हम खड़े मसालों को कूट लेंगे दरदरा। तो इसमें ऐड करते हैं जीरा, काली मिर्च, साथ ही ऐड करेंगे बड़ी इलायची और इन सभी मसालों को हम दरदरा कूट लेंगे। तो मसालों को कूट कर मैंने तैयार कर लिया है, ये देखिए। और अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। चूड़ा मटर बनाने के लिए यहाँ पे मैंने कढ़ाई रख ली है गर्म होने के लिए और अब इसमें हम ऐड करेंगे मस्टर्ड ऑयल। यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया है, आप चाहें तो रिफाइंड भी यूज़ कर सकते हैं। ऑयल को गर्म होने देंगे। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है और सबसे पहले इसमें ऐड करेंगे बारीक कटी प्याज।
इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। प्याज को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब इसमें ऐड करेंगे बारीक कटी हरी मिर्च। और अब हम प्याज को दो से तीन मिनट तक अच्छे तरीके से भून लेंगे। इसे हमें ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, इसे हल्का सा ट्रांसलूसेंट रखना है हमें। और अब हम इसमें ऐड करेंगे फ्रेश हरी मटर। मटर को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। मटर को मिक्स करते हुए मटर को भी हम दो से तीन मिनट तक अच्छे से भून लेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पर। मटर को भूनते हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं मटर पहले के कंपैरिजन में सॉफ्ट हो चुकी है। और अब हम गैस की फ्लेम लो कर लेंगे और इसमें ऐड करेंगे सारे मसाले। तो सबसे पहले डालते हैं हल्दी पाउडर, साथ ही ऐड करेंगे कुटे हुए मसाले, इसमें जीरा, काली मिर्च और बड़ी इलायची है। साथ ही ऐड कर लेंगे नमक। और मसालों को भी हम आधे मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। और अब इसमें हम ऐड कर लेंगे किशमिश। इसे मिक्स कर लेंगे। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब इसे हम कवर करके चार से पाँच मिनट के लिए पकाएँगे लो फ्लेम पर। बीच बीच में चेक करते हुए जब तक कि मटर अच्छी तरीके से गल नहीं जाती। तो मैंने इसे कवर कर लिया है, गैस की फ्लेम लो कर ली है। पाँच मिनट हो चुके हैं, आइए इसे हम चेक कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ये देखिए, मटर अच्छी तरीके से गल चुकी है, ये सॉफ्ट हो चुकी है। और अब इसमें हम ऐड करेंगे चूड़ा। इसे हमने ऑलरेडी धो के रखा हुआ है। ये देखिए, चूड़ा अच्छी तरीके से फूल चुका है। तो इसे मैंने इसमें ऐड कर लिया है। इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे हम। गैस की फ्लेम लो रखेंगे, इसे लगातार चलाते हुए अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे।
तो इसे मैंने अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है और अब इसमें हम ऐड करेंगे गरम मसाला पाउडर, साथ ही ऐड करेंगे बारीक कटी फ्रेश हरी धनिया की पत्ती। आप चाहें तो लाल मिर्च पाउडर का यूज़ भी कर सकते हैं, पर मैंने इसका यूज़ नहीं किया है। साथ ही इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच देसी घी, जो इसके फ्लेवर को और बढ़ा देगा। आप चाहें तो देसी घी की जगह पे मक्खन का यूज़ भी कर सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो तभी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब इसे हम आधे मिनट के लिए कवर करके पकाएँगे। तो इसे मैंने कवर कर लिया है, गैस की फ्लेम मैंने लो, लो रखी है। अब हम गैस की फ्लेम बंद कर लेते हैं। आइए इसे हम चेक कर लें। चूड़ा मटर बनकर तैयार है। फाइनली इसमें हम ऐड करेंगे आलू की भुजिया। आप चाहें तो बेसन भी की भुजिया भी डाल सकते हैं, पर आलू की भुजिया से फ्लेवर बहुत अच्छा जाता है इसमें, बहुत बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इसे मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, चूड़ा मटर बनकर तैयार है और इसे हम सर्व करेंगे। तो इसे मैंने सर्व कर लिया है। तो फ्रेंड्स, बनकर तैयार है मेरा चूड़ा मटर। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you.